इस पाम का एनालिसिस करना है तो चलिए स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले बहुत बहुत स्वागत है आप सबका। जुपिटर की फिंगर रिंग फिंगर से छोटी है तो ऐसे लोग निर्भीक होते हैं, निडर होते हैं, रिस्क टेकर होते हैं। रिस्क लेने की आदत इनकी बहुत ज़्यादा, बहुत ही डेंजरस लेवल वाली होगी, क्योंकि उंगलियों की हाइट में अंतर बहुत ज़्यादा है। अपना नफ़ा नुकसान देखे बिना रिस्क लेने को ये तैयार हो जाते हैं। लिटिल फिंगर पहले पर तक पहुँच रही है तो टाइम को, पैसे को, वर्क को मैनेज कर पाना अच्छे से जानते हैं। अंगूठा जब इस तरह का होता है स्ट्रेट, तो ज़िद्दी होते हैं, प्लानिंग बहुत अच्छी बनाते हैं, इंप्लीमेंट भी अच्छे से कर पाते हैं, लेकिन मांसल कम है तो अपने हितों की रक्षा करने में ये पीछे रह जाते होंगे। कॉम्प्रोमाइजिंग नेचर इनका बहुत ही ज़्यादा होगा और जब अंगूठा एकदम से स्ट्रेट होता है और इस तरह का होता है तो दोस्तों की संख्या इन लोगों की बहुत ही कम होती है, याद रखिएगा। दोस्त नहीं बना पाते हैं ये ज़्यादा। और उंगलियों के बीच में जब इस तरह से गैप होता है तो ज़िंदगी को खुले दिल से जीने वाले ये लोग होते हैं। जो होता है मुंह पे बोलते हैं, पीठ पीछे बोलने की इनकी आदत नहीं होती है। आपको अच्छा लगे बुरा लगे, बट अपने दिल की बात ये आपके मुंह पे बोलेंगे। और जुपिटर की फिंगर जब इस तरह से टिल्टेड होती है तो धार्मिक भावनाएं लोगों में बहुत ही प्रबल होती है, ज़्यादा होती है। जुपिटर का माउंट इनका डिस्टर्ब बहुत ज़्यादा नहीं, हल्का सा है, तो ये बहुत ही बड़ा साइड इफेक्ट इनको नहीं देता होगा, जो पिक के हिसाब से मुझे दिखने को लग रहा है। जुपिटर का माउंट मुझे इनका अच्छा लग रहा है देखने में, बहुत ही हंड्रेड परसेंट प्रोमिनेंट नहीं है, लेकिन एटी परसेंट या एटी फाइव परसेंट प्रोमिनेंट है, तो इसे अच्छा जुपिटर का माउंट काउंट किया जाता है palmistry में। तो social life, marriage life, family life तीनों इनकी अच्छी होगी और इस पर क्रॉस है, इंडिपेंडेंट क्रॉस, तो मैरिज लाइफ इनकी बहुत ही अच्छी, शानदार रहने वाली है। सैटर्न माउंट इनका बहुत ही बढ़िया है, अच्छा है, फ्लैट है, तो आलस क्या होता है इन्हें पता ही नहीं होगा और साथ ही जितनी ये मेहनत करते हैं उतनी सफलता इनको मिलती है। सन माउंट इनका बहुत ही बढ़िया है, प्रोमिनेंट है, उभार लिए हुए है, तो मेहनत से ज़्यादा सफलता देता है और फेम देता है और पैसा भी देता है सन माउंट जब आपका अच्छा होता है। मर्क्यूरी माउंट इनका बहुत ही बढ़िया है, शानदार है, तो बोलने की कला बहुत अच्छी होती होगी, होती है, देता है ये, तो इनके अंदर ये बोलते बहुत अच्छा होंगे। हीलिंग की कैपेसिटी इनकी बहुत अच्छी हो, हाँ, माफ़ कीजिएगा, हीलिंग कैपेसिटी इनकी बहुत अच्छी होगी। लोग अपनी प्रॉब्लम लेके इनके पास आते होंगे और ये, ये लोग जिनकी मर्क्यूरी माउंट बहुत अच्छी होती है, ऐसे लोग सुझाव बहुत अच्छा देते हैं, प्रॉब्लम को सामने वाले के इश्यूज़ को अच्छे से समझ पाते हैं और उसे दूर करने की कोशिश भी करते हैं, यानी हीलिंग कैपेसिटी इनकी बहुत अच्छी होती है, बिजनेस माइंडेड होते हैं। और जब इस तरह से मर्क्यूरी, तो आपका मर्क्यूरी का माउंट बहुत अच्छा है, उसकी फिंगर बहुत अच्छी है और उस पर ये लूप बना हुआ है, तो बिजनेस सेंस आपका बहुत ही बेहतरीन होगा, बिना किसी डाउट के मैं बता सकती हूँ। साथ ही आपके सन माउंट पे स्क्वायर बहुत ज़्यादा है, तो ये मल्टी सिटी का काम देता है, यानी डिफरेंट जगह से, मतलब एक जगह से नहीं बल्कि कई जगहों से पैसा आता है इन लोगों के पास। बहुत ज़्यादा स्क्वायर है आपके सन माउंट पे। साथ ही फिश का साइन भी है, एक तो यहाँ है, छोटा सा है लेकिन है, जो कि हल्का सा शिफ्टेड है मर्क्यूरी के माउंट के तरफ। तो इंटरनेशनल फेम आपको मिलेगा, बहुत बड़ा फेम तो नहीं मिलेगा लेकिन मिलेगा। और जब बहुत ज़्यादा लाइंस होती हैं आपकी ये सन माउंट पे, तो ये बताती है कि इंसान का जो माइंड है वो स्टेबल नहीं है, क्योंकि याद रखिएगा सन लाइन आपकी एक या दो होती है, लेकिन जब इतनी ज़्यादा लाइंस हो आपके सन माउंट पे तो ये आपकी जो आपका प्रेजेंट का जो माइंड का जो सिचुएशन है, जो माइंड के थॉट्स हैं वो बताता है। ऐसा नहीं है कि आपका फ्यूचर बताता है, ये प्रेजेंट के सिचुएशन को बताता है कि जो सामने वाला है उसका जो दिमाग है वो एक पॉइंट पे स्थिर नहीं है, इस वजह से ये सारे लाइंस बन रहे हैं। ये मिट जाते हैं सिक्स मंथ, बस आप अपने दिमाग पर कंट्रोल रखिएगा तो ये जो हौच पौच वाली स्थिति होगी दिमाग के अंदर की करना क्या है वो ख़त्म हो जाएगा। अदरवाइज़ आपका माउंट बहुत अच्छा है और मुझे ऐसा लग रहा है कि यहाँ पे शायद इनके क्रॉस बन रहा है, शायद दूसरे पिक में भी मुझे शायद ही लगा है, मैं श्योर नहीं हूँ, मुझे लग रहा है ये क्रॉस है। तो फादर के साथ बनती नहीं है इनकी, यानी फादर से दूरी दूर रहना पड़ता है इनको। और इनका जुपिटर का माउंट बहुत ही ख़ास है, क्योंकि इनके जुपिटर के माउंट पे एक तो स्क्वायर बहुत ज़्यादा है, बहुत बड़ा स्क्वायर है। जब इतना बड़ा स्क्वायर होता है तो हवेली में रहने का मौका मिलता है, मतलब बंगलो वगैरह मिलता है इन लोगों को रहने के लिए, घर बहुत अच्छा होता है और मल्टीपल प्रॉपर्टी का ये साइन होता है जब इतने ज़्यादा स्क्वायर होते हैं आपके जुपिटर के माउंट पे। इतने ज़्यादा स्क्वायर मुझे बहुत बड़े जो बिजनेसमैन होते हैं उनके हाथ में देखने को मिले हैं, ब्यूरोक्रेट्स के हाथ में होते हैं और पॉलिटिशियन जो होते हैं उनके हाथ में होते हैं। और साथ ही जो मैं ये सोशल एक्टिविस्ट को भी पॉलिटिशियन ही मान के चलती हूँ, क्योंकि वो भी कहीं ना कहीं पॉलिटिक्स ही करते हैं, लेकिन जनहित के लिए करते हैं, ये भी और वो भी। तो सोशल एक्टिविस्ट जो बड़े लेवल के होते हैं उनके हाथ में भी इस तरह के, इस तरह का जुपिटर का माउंट और ये साइन मुझे देखने को मिला है। साथ ही ये जो जितने भी बड़े पॉलिटिकल लीडर्स होते हैं या सोशल एक्टिविस्ट होते हैं उनके हाथ में भी इस तरह का मर्क्यूरी का माउंट होता है। आपके जुपिटर के माउंट पे raja loop है, इस पिक में तो साफ दिख रहा है, ये देखिए। raja loop रेयर होता है, रेयर इसलिए कहा जाता है क्योंकि ये लाखों में किसी एक के हाथ में पाया जाता है। ये लूप जिनके भी हाथ में होता है, ऐसे लोगों की जो इनिशियल लाइफ होती है उसमें स्ट्रगल होता है, लेकिन एक वक्त के बाद इन्हें बहुत ही ज़्यादा तरक्की मिलती है और लाइफ तरक्की कोई छोटी मोटी नहीं मिलती है, बहुत बड़े लेवल वाली मिलती है। I S, I P S, political leaders, social activist, जिनको नेम फेम मिलता है ना, उनके हाथ में मैंने ये raja loop देखा है और आर्टिस्ट के हाथ में होता है ये raja loop. नॉर्मल इंसान के हाथ में आपको देखने को नहीं मिलेगा। साथ ही ये लूप ऑफ सीरियसनेस है जो इंसान को गंभीर बनाता है, यानी धैर्यवान बनाता है।
अब चलते हैं बाकी माउंट्स को देख लेते हैं। इनका लोअर मास बहुत ही बढ़िया है, तो हेल्थ को लेकर के कोई ख़ास इश्यूज़ नहीं होंगे इनके लाइफ में। और जब आपके लोअर मास और वेनस माउंट के बीच में इस तरह से जब आप अंगूठे अंगूठे को मोड़ते हैं और इस तरह से जब ऐसे कट बनता है तो ये गुस्सा वाला नेचर बताता है इंसान का। ऐसे लोगों को जब गुस्सा आता है तो हाथ भी उठा सकते हैं, ये वाला नेचर होता है। और वेनस माउंट इनका बिल्कुल वैसा ही है जैसा एक बड़े पॉलिटिकल लीडर या सोशल एक्टिविस्ट के हाथ में होता है, इसी तरह का वेनस माउंट मैंने देखा है। और याद रखिएगा, अगर आपको किसी भी बड़े पॉलिटिकल लीडर के हाथ की विशेषता देखनी हो, जो बिजनेसमैन, बिजनेसमैन का तो नहीं, बिजनेसमैन के लिए तो उसके लिए तो बहुत कुछ, मतलब बहुत कुछ नहीं, मतलब मैं कहना कुछ और जा रही हूँ, वो कुछ और रहा है। मतलब ये कि बिजनेसमैन का जो हाथ होता है उसमें छोटी उंगलियाँ भी चलती हैं, लेकिन जो बड़े पॉलिटिकल लीडर्स होते हैं उनके हाथ में आप देखिएगा कि उंगलियों का जो साइज़ होता है, ठीक, और हथेली की जो साइज़ होती है वो मैक्सिमम बराबर होती है एकदम से। और इन इसमें भी आप देख लीजिए दोनों बरोबर है एकदम से, ये भी, इसकी भी साइज़ और इसकी भी साइज़ दोनों बराबर आपको दिख रही होगी। तो ऐसे लोग, मुझे ऐसा लग रहा है कहीं ना कहीं आने वाले टाइम में ये पॉलिटिक्स में एंट्री ले सकते हैं या फिर सोशल एक्टिविस्ट हो सकते हैं ये। मून माउंट इनका अच्छा है, प्रोमिनेंट है, तो विदेश से अनागम धन आगमन की ओर संकेत करता है। साथ ही साथ फॉरेन जाने के भी चांसेस मिलेंगे इनको मिलेंगे इनको। लेकिन फॉरेन में जाकर के हंड्रेड परसेंट सेटलमेंट वाला ये हाथ मुझे नहीं लग रहा है, क्योंकि इनकी जो लाइफ लाइन है वो गोलाई में है। अगर आपको ये जानना हो कि फॉरेन सेटलमेंट वाला हाथ कौन सा होता है तो याद रखिएगा जब भी आपकी जो लाइफ लाइन होती है वो इस तरह से अगर यहाँ से कट लेते हुए या यहाँ से ब्रांचेस निकलते हुए इधर शिफ्ट हो जाए पूरी तरह से ऐसे मून माउंट की तरफ, तो हंड्रेड परसेंट फॉरेन सेटलमेंट वाला वो पाम होता है। लेकिन जैसे ही गोलाई में आपकी लाइफ लाइन घूम जाती है तो वो फॉरेन सेटलमेंट नहीं होता है। एक ना एक वक्त के बाद आपको वापस अपने देश लौटना ही होता है। मतलब जीवन का जो अंतिम चरण होता है या अंतिम जो वर्ष होते हैं वो अपने देश में ही गुजारना होता है। अब हमारे इनका अच्छा है, बढ़िया है। अपने मनपसंद लोगों से जब ये मिलते होंगे तो बहुत ही खुशी खुशी वेलकम करते होंगे, लेकिन जिन लोगों को ये पसंद नहीं करते उन्हें ये देखना भी गवारा नहीं करते होंगे। अब चलते हैं, अब इनकी जो हार्ट लाइन है, अब इनकी हार्ट लाइन को देख लेते हैं। एक तो इनकी हार्ट लाइन स्टार्ट हुई है जुपिटर से। जुपिटर से जिनकी भी हार्ट लाइन स्टार्ट होती है ऐसे लोग देवतुल्य माने जाते हैं, यानी भगवान के जैसे।
इनको ये इमोशनल बहुत ज़्यादा होते हैं, किसी का बुरा नहीं चाहते हैं, सभी का अच्छा चाहते हैं, और इमोशनल इतने ज़्यादा होते हैं कि इनको किसी के अंदर कोई खामी दिखती ही नहीं है, ठीक है। तो ये अच्छा है, बुरा मैं नहीं कह सकती, साइड इफ़ेक्ट होते हैं इसके, आप बहुत बार हर्ट हो जाते हैं, लेकिन याद रखिएगा आप खुद अच्छे हैं तो ईश्वर आपका साथ देता ही देता है। भले आपकी कुछ, आपका, आपकी लाइफ के कुछ वक्त बेकार चले जाते हैं बेकार लोगों को समझने में, लेकिन भाई एक वक्त के बाद तो आप, आपके पास इतना अच्छा खासा वो एक्सपीरियंस मिल जाता है, आपको लाइफ की समझ आ जाती है, फिर आपको कोई बेवकूफ़ नहीं बना सकता। तो ये मैं अच्छा मानती हूँ, इंसान को अच्छा होना चाहिए, परिस्थितियाँ कुछ भी हो ना, अपनी अच्छाई नहीं छोड़नी चाहिए कभी नहीं। वो, वो भगवान आपको देख रहा है और वो आपको इसके लिए बहुत ज़्यादा वो शाबाशी के तहत आपको बहुत कुछ देगा लाइफ में। और ये उसके बाद यहाँ से इनके अंदर बदलाव आता है, क्योंकि सभी जिनकी भी मैंने आज तक जुपिटर के से स्टार्ट होती हुई हार्ट लाइन देखी है, उनकी हार्ट लाइन एक बार तो ब्रेक होती है अच्छे से, और उसके बाद वो लाइफ को अच्छे से जीना जानते हैं, समझ जाते हैं कि लाइफ में पैसा कमाना भी ज़रूरी है। तो thirty three, thirty two, thirty three के आसपास से इनको लाइफ का जो फंडा होता है, जो मूल, जो मंत्र होता है लाइफ का, वो समझ में आ जाएगा कि लाइफ में पैसा कमाना बहुत ही ज़रूरी है और पैसा सब कुछ नहीं है लेकिन बहुत कुछ है, और इमोशनल फूल नहीं बनना है, यानी लाइफ की समझ इन्हें अच्छे से आ जाती है। इनकी जो माइंड लाइन है भाई, इनकी माइंड लाइन तो बवाल है एकदम। एक तो मंगल से स्टार्ट हुई है, तो ख्याली पुलाव पकाने वाले होते हैं ऐसे लोग, कुछ भी बनना होता है इनको, मन ही मन कुछ भी बन जाते हैं, कभी प्राइम मिनिस्टर बन जाते हैं। अभी अगर युद्ध चल रहा है यूक्रेन और रूस के बीच, तो हो सकता है खुद को पुतिन की जगह पे देख रहे होंगे। होता है यार, मतलब ख्याली पुलाव पकाते हैं, सिंपली इतना ही याद रखिए, कुछ भी बन जाते हैं जिसका कोई मतलब सिर पैर कुछ नहीं है जिस कहानी का, उस कहानी के पात्र ही बनते रहते हैं। लेकिन साथ ही इनकी जो लाइफ लाइन है उसमें, माइंड लाइन है उसमें यहाँ तक fifty two, fifty one, fifty two तक इस तरह से जब आपकी जो माइंड लाइन होती है, ये चली माइंड लाइन इनकी ऐसे यहाँ से <clears throat> मेरी आवाज़ थो इधर उधर होती हुई आपको समझ में आ रही होगी, क्योंकि मेरी तबीयत ठीक नहीं है, इस वजह से आवाज़ भी क्लियर नहीं आ रही होगी। जब भी आपकी माइंड लाइन पे इस तरह से ऐसे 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 करके नीचे से गोलाई लेते हुए हाफ सर्कल में कुछ चीज़ें काटती हैं, तो ये बताता है कि ऐसे लोग अनावश्यक, मतलब यूनिवर्स ने इनकी लाइफ में इश्यूज़ दिए नहीं हैं, ये लोग खुद इश्यूज़ क्रिएट करते हैं और अपनी माइंड को फालतू की चीज़ों के लिए प्रेशराइज रखते हैं, यानी प्रेशर में डाल देते हैं दिमाग को। ऐसा नहीं है कि प्रॉब्लम है, लेकिन उनको लगता है ये क्रिएट करते हैं प्रॉब्लम अपने लिए, और फिर उस प्रॉब्लम को माथे पे लेके बैठ जाते हैं। तो ये क्या करता है ना, ये इंसान के लाइफ में इश्यूज़ नहीं है, फिर भी इंसान की लाइफ को हेल्प बनाता है, नर्क बनाता है। तो इसके रेमेडीज़ आपको करने हैं, क्योंकि आपकी माइंड लाइन पे बहुत ज़्यादा दबाव है, दबाव बहुत ज़्यादा है, वो फिफ्टी वन तक है। इतना ज़्यादा दबाव झेलेंगे तो फिर दिक्कत हो जाएगी। तो रेमेडीज़ कीजिए, आप मुझसे रेमेडीज़ मांग लीजिएगा अगर आपको लग रहा होगा कि ज़रूरी है। नहीं लग रहा होगा तो फिर उसका कुछ नहीं है, वो आप बेहतर जानते होंगे। इनकी लाइफ लाइन पहले कहाँ से चली वो तो नहीं पता, वो तो सबकी सब मंगल से चली। मंगल से जब भी आपकी लाइफ लाइन चलती है तो लाइफ को वो प्रॉब्लम क्रिएट करती है लाइफ के लिए। लेकिन उसके बाद यानी ये एज हो गई आपकी थर्टी वन, थर्टी के आसपास। थर्टी से आपकी लाइफ लाइन स्टार्ट हुई है। थर्टी मैंने बोला है तो ट्वेंटी नाइन भी हो सकता है, थर्टी वन भी हो सकता है। जुपिटर से स्टार्ट हुई है, यानी प्रोग्रेसिव लाइफ आपकी थर्टी वन या थर्टी या थर्टी वन से स्टार्ट होगी और काफ़ी प्रोग्रेसिव होगी आपकी लाइफ। बहुत ही अच्छी लाइफ आपकी होगी, स्टेबल होगी लाइफ में। आपने जो भी अपने लिए ख्वाब देखे होंगे वो सभी पूरे हो जाएंगे एटी परसेंट। अब एज वाइज कैलकुलेशन पे चलते हैं क्योंकि वीडियो नहीं तो बहुत लंबा हो जाएगा। एक तो यहाँ तक लेते हैं, एक तो यहाँ तक इनकी लाइफ में स्टेबिलिटी है ही नहीं, मतलब पूरी तरह से बंधन योग से ग्रस्त इनकी लाइफ है। बंधन योग मैं पहले वीडियोस में बता चुकी हूँ, बहुत ही ज़्यादा बुरा मानता माना जाता है palmistry में। बंधन योग का मतलब ये होता है कि आपको कोई चीज़ ऐसा आपको लगेगा ना कि आप लाइफ में बहुत कुछ करना चाहते हैं, लेकिन ऐसा लगेगा कुछ कुछ आपको रोके हुए हैं, कोई आपको अटका के रखा हुआ है किसी चीज़ ने। आप करना तो चाह रहे हैं बहुत कुछ, लेकिन हो कुछ नहीं पा रहा है सही से, ठीक है। तो बंधन योग ये होता है। और जब ये मुक्त, जब आप बंधन योग से निकलते हैं तो लाइफ एकदम फटाक से बूम होती है। और फिर ये होता है ना, जैसे मान लीजिए नल का पानी है और आपने बहुत एकदम से रोक के उसको रखा हुआ है, देखा है आपने कभी, और फिर उसको छोड़िए तो एकदम से फुव्वारे जैसे निकलता है ना, ऐसी ही बड़ी तरक्की देता है जब बंधन योग टूटता है। और वो तरक्की आपकी मुझे थर्टी में दिख रही है। एक तो पहली चीज़ आपकी लाइफ में थोड़ा सा पॉजिटिव चेंज मुझे ट्वेंटी सेवन में या ट्वेंटी एट, ट्वेंटी सेवन मैंने कहा है तो आप ट्वेंटी एट या ट्वेंटी सिक्स लेके चलिएगा, उसमें कोई ना कोई जॉब वॉब का के चांसेस मुझे लग रहा है आपकी लाइफ में, क्योंकि एक नई दिशा मुझे दिखी है यहाँ पे। इससे पहले तो भाई कुछ भी नहीं है, कुछ भी नहीं है, ना लाइफ लाइन है ना माइंड लाइन है। लाइफ पूरी तरह से एकदम से नहीं होता है जैसे मतलब ज़ीरो बटे सन्नाटा वाला, वो वाली कंडीशन रही है आपकी। थर्टी से ट्रैक पे आ, आ रही है आपकी लाइफ और बहुत बड़ा अचीवमेंट आपको मिलने वाला है थर्टी में। देखिए अगर मैं ये, अब क्या है कि इसी बीच में आपकी शादी है, इफ़ अगर आपकी शादी ट्वेंटी नाइन में नहीं होती है, ठीक है, क्योंकि ट्वेंटी नाइन में भी रिश्ते आने के चांसेस बन रहे हैं आपके। इफ़ अगर शादी आपकी ट्वेंटी नाइन में नहीं होती है तो थर्टी वन में एक अच्छी सी शादी की लाइन है। इफ़ अगर आपकी शादी ट्वेंटी नाइन में हो जाती है तो थर्टी वन में आप कहीं ना कहीं इन्वेस्ट करने वाले हैं।
ये जो शादी की लाइन होती है, जो रिश्ते की लाइन होती है, इसका रूप बहुत अलग होता है। हाथ में तीन चार रिश्ते की रिश्ते की लाइन होती है। टाइमिंग होती है कि आपकी इस टाइमिंग में होगी, नहीं तो फिर इस टाइमिंग में होगी। होता है ना कि हम मिस कर जाते हैं अपॉर्चुनिटी को, तो फिर इसमें होगी। और उसके बाद क्या होता है कि अगर मान लीजिए हमने पहले ही पहले ही दिन मतलब पहले ही रिश्ते की लाइन में शादी कर ली, तो फिर क्या होता है कि बाकी की जो लाइन्स है वो इन्वेस्टमेंट लाइन बन जाती है, क्योंकि शादी में भी खर्चा होता है और जब आप प्रॉपर्टी लेते हैं तो उसमें भी खर्चा होता है। तो ये फिर प्रॉपर्टी लाइन शो करना स्टार्ट कर देती है। तो उस उस लाइन को आप एक तरह से ये भी मान सकते हैं कि उस एज में आप कोई ना कोई प्रॉपर्टी लेने वाले हैं। अगर ट्वेंटी नाइन में आप शा, आपकी शादी हो जाती है तो फिर थर्टी वन में आप कोई ना कोई प्रॉपर्टी लेंगे, और अगर ट्वेंटी नाइन में शादी नहीं होती है तो फिर थर्टी वन में शादी आपकी होनी तय है। ठीक है, उसके बाद थर्टी थ्री में, अच्छा ये देखिए बड़ा अच्छा है आपके हाथ में, थर्टी थ्री में भी मुझे पता नहीं क्यों एक कोई ना कोई रिलेशन लाइन लग रहा है। देखिए लगातार आपके हाथ में है शादी की लाइन, ट्वेंटी नाइन में भी है रिलेशनशिप लाइन, थर्टी थर्टी वन में भी है और उसके बाद थर्टी थ्री में भी है। तो ऑब्वियस है अगर पहले हो गई तो दो इन्वेस्टमेंट लाइन बन जाएगी आपकी, और मिड में हो गई तो एक कोई इन्वेस्टमेंट लाइन आपकी बन जाएगी, और, और अगर थर्टी थ्री में होती है तो पहले वाली दोनों इन्वेस्टमेंट लाइन बन जाएगी। ठीक है, आगे चलते हैं। उसके बाद थर्टी सिक्स में आपके हाथ में कोई बड़ा ऑफशूट दिख रहा है यहाँ पे, बड़ा नहीं है छोटा सा है, तो कुछ ना कुछ इन मतलब हासिल होने वाला है आपको, कोई ना कोई उपलब्धि मिलने वाली है। याद रखिए थर्टी में आपको बहुत बड़ा ऑफशूट है आपके हाथ में, तो कोई बड़ा अचीवमेंट आपको मिलने वाला है। उसके बाद थर्टी थर्टी सिक्स में हो गया, फिर थर्टी नाइन में अगेन ऑफशूट है, बहुत बड़ा ऑफशूट है ये, लेकिन उससे पहले यानी थर्टी एट में कोई ना कोई इश्यूज़ आपकी लाइफ में आने वाला है जो छः माह के लिए आपकी लाइफ को डिस्टर्ब कर सकता है। राहु की लाइन है, आप एक काम कीजिएगा, रेमेडीज़ कर लीजिएगा राहु की, तो फिर ये सारी प्रॉब्लम भी सॉल्व हो जाएगी। थर्टी नाइन में उसके बाद छोटी छोटी राहु की लाइन है, यानी छोटी छोटी प्रॉब्लम आती रहेंगी। देन आफ्टर फोर्टी सिक्स के आसपास बड़ा ऑफशूट मुझे दिख रहा है यहाँ पे, और यहाँ से लाइफ में कोई चेंज भी दिख रहा है, तो हो सकता है आप देश बदलेंगे, घर बदलेंगे, शहर बदलेंगे, ये बदलाव को दिखाता है। फिर उसके बाद फोर्टी नाइन में इन्वेस्टमेंट है, फिफ्टी वन में ऑफशूट है और फिर ऑफशूट इन्वेस्टमेंट ऑफशूट यानी राहु की लाइंस की प्रॉब्लम ख़त्म और प्रोग्रेस स्टार्ट। आपकी लाइफ ट्रैक पे आएगी थर्टी में, ट्वेंटी नाइन में शादी के चांसेस हैं आपके, थर्टी वन में है और थर्टी थ्री में है। ये थ्री चांसेस हैं। अगर पहले शादी हो जाती है तो दो इन्वेस्टमेंट लाइन बन जाएगा। अगर बाद में मान लीजिए थर्टी वन में शादी होती है तो ट्वेंटी नाइन वाला इन्वेस्टमेंट लाइन बन जाएगा। ठीक है, तो ये हो गई एज वाइज कैलकुलेशन आपकी लाइफ लाइन पे। अब ये चेंजेस आपके लक लाइन पे भी देखने को मिलेगा, लेकिन दूसरा पिक लेते हैं। और एक और बार बात मैं बताना भूल गई थी, जब किसी की भी ये जो लिटिल वाली फिंगर होती है ये अलग हट के अगर चलती है हाथ में, तो ऐसे लोगों की सोच साइंटिफिक होती है। ये लोग मास से हट के सोचते हैं, भीड़ से हट के सोचते हैं। जिस चीज़ को दस लोग अच्छा बोल रहे हैं ये नहीं बोलेंगे, इनका अपना सोचने का तरीका होता है, ये अपने हिसाब से और ख़ुद को ही ये सही मानते हैं और नॉलेज भी बहुत होता है इनके अंदर। इस पिक में, क्योंकि बाकी पिक्स में मुझे समझ में नहीं आ रहा है, लेकिन इस पिक में मुझे साफ साफ तौर पे दिख रहा है। एक तो ट्वेंटी सेवन में मुझे कोई ना कोई, अब क्या इनको तरक्की मिली है वो मुझे नहीं पता, लेकिन ऐसा लग रहा है कि कुछ ना कुछ तो अच्छा हुआ है इनकी लाइफ में। फिर जो मैंने बोला है आपको कि थर्टी में इनकी लाइफ में कोई ना कोई पॉजिटिव चेंज होगा, वो ये रहा। ये एक मिनट, यहाँ पे जब भी आपके लक लाइन पे इस तरह से वी शेप बनता है, विष्णु विष्णु चिन्ह बनता है, तो वो आपकी लाइफ को तरक्की देता है। और थर्टी थर्टी वन में आपके लक लाइन पे भी विष्णु चिन्ह बनता हुआ दिखाई दे रहा है। लेकिन इसके साथ ही आपकी लाइफ, आपकी जो लक लाइन है वो बताती है कि एक्सपेंस बहुत है आपके हाथ में, यानी खर्चे बहुत होंगे। आप पैसा बचाने से ज़्यादा खर्च करेंगे। अब क्यों होगा खर्च वो देखते हैं दूसरे पिक में। नहीं नहीं, ट्वेंटी सेवन वाला ये लाइन नहीं है, ये इनफैक्ट ये ये सन लाइन है जो इनकी लक लाइन से स्टार्ट हुई। लक लाइन से जब भी आपकी सन लाइन स्टार्ट होती है तो इसका मतलब ये होता है कि ऐसे लोगों का कभी ना कभी लाइफ में जैकपॉट तो लगता ही है, यानी मेहनत से ज़्यादा इनको मिलता है लाइफ में। ये रहा इनका थर्टी वाला। ये देखिए इनके सनलाइन पे भी ना थर्टी थर्टी वन के आसपास वी शेप बन रहा है, यानी कुछ बड़ा तो होने वाला है इनके लाइफ में उस एज में। और यहाँ से यहाँ तक काफ़ी एक्सपेंसिव लाइफ है इनकी, बहुत ज़्यादा, मतलब आमदनी से ज़्यादा खर्चे हैं इनके। लेकिन बचत होना स्टार्ट होता हुआ मुझे दिख रहा है इनकी लाइफ में थर्टी टू के बाद से ही, थर्टी थ्री के आसपास से बचत है, लेकिन एक्सपेंस भी है। आप इन्वेस्टमेंट करने वाले हैं।
ये तो मुझे शादी का इन्वेस्टमेंट लग रहा है आपका, ये थर्टी वन वाला, ये शादी का इन्वेस्टमेंट है या ट्वेंटी नाइन वन वाला है, ट्वेंटी नाइन वाला है। ये मुझे शादी का इन्वेस्टमेंट लग रहा है। जो बड़ा इन्वेस्टमेंट है आपके हाथ में वो काउंट करते हैं, वो है एज होगी आपकी थर्टी नाइन। ये सबसे बड़ा इन्वेस्टमेंट आपके हाथ में दो है, एक तो फिफ्टी, फिफ्टी टू के आसपास और एक हो गया फोर्टी, फोर्टी वन के आसपास, ये वाला। ये दो बड़ा। एक चीज़ और है, आपकी जो माइंड लाइन होती है, ठीक है, वो भी बदलाव को दिखाती है। ये देखिए यहाँ से और यहाँ पे ट्रायंगल, जब भी आपकी माइंड लाइन पे ट्रायंगल बनता है तो उस एज में जब ये ट्रायंगल बनना स्टार्ट होता है और जब ये एंड होता है, इस दोनों एज के टाइम पीरियड के बीच में आपको बहुत ज़्यादा खुशियाँ मिलती हैं। और ये देखिए ट्वेंटी नाइन या थर्टी से स्टार्ट हुई है और वही थर्टी फोर के आसपास ये ख़त्म हुआ है। तो लाइफ में बड़ा चेंज तो आपका आने वाला है अभी, लेकिन आपके माइंड लाइन पे दबाव बहुत ज़्यादा है, इसको कम कीजिए आप, अन्यथा नुकसान आप ही का होगा। होता क्या है कि इंसान के लाइफ में यूनिवर्स आपको बहुत कुछ देना चाहता है, लेकिन आप अपने ख़ुद की सोच की वजह से उन चीज़ों से साइड हो जाते हैं, यानी उन चीज़ों से दूर हो जाते हैं। तो लाइफ अगर आपको दिल खोल के कुछ देना चाह रहा है तो उसका वेलकम कीजिए और दिमाग पे ज़्यादा जोर मत डालिए, क्योंकि जो कैलकुलेशन आप बिठा रहे हैं या हम बिठाएंगे, जिनको बिठाना है कैलकुलेशन जिन्होंने आपको बनाया है वो ऑलरेडी बिठा के बैठे हुए हैं, तो ज़्यादा नहीं सोचना है। अब देखते हैं आपके हाथ में गवर्नमेंट जॉब के कितने चांसेस हैं। छोटा साइज है लेकिन गवर्नमेंट जॉब के चांसेस आपके हाथ में हैं, लेकिन बिज़नेस वाला मुझे ये हाथ बहुत ज़्यादा लग रहा है, लेकिन गवर्नमेंट की तरफ से कोई ना कोई पद आपको एक ना किसी न किसी टाइम में मिलेगा ज़रूर, क्योंकि मर्क्यूरी आपकी लक लाइन से जब भी मर्क्यूरी लाइन निकलती है तो गवर्नमेंट की तरफ से पद मिलता है इंसान को, वो आप शिक्षा के द्वारा प्राप्त करें या फिर पॉलिटिक्स के ज़रिए। ये हाथ अगर मुझसे आप पूछें ये किस तरह का हाथ है तो मैं आपको बताती हूँ। ये हाथ देख करके मुझे ऐसा लग रहा है, एक तो ये जॉब वाला हाथ बहुत, जॉब में भी अच्छा करते हैं लोग, ऐसा नहीं नहीं करते हैं, बिल्कुल जॉब वाला भी हाथ है, लेकिन एक वक्त के बाद मुझे लग रहा है या तो आप सोशल एक्टिविस्ट बनेंगे या पॉलिटिकल लीडर, और गवर्नमेंट जॉब के चांसेस हैं आपके, अब हंड्रेड परसेंट है या नहीं वो मैं एक बार फिर से देख लेती हूँ। छोटा सा ट्रायंगल तो यहाँ दिख रहा है, बड़ा ट्रायंगल नहीं है, छोटा सा ट्रायंगल तो है।
आपके हाथ में क्या है कि एक इश्यूज़ है, है सब कुछ, लेकिन हल्का हल्का सा इनकम्प्लीट। ट्रायंगल भी है तो मन की सभी इच्छाएं पूरी होती हुई दिखाई दे रही हैं आपकी। साथ ही एक लाइन चाहिए होता है जो कि सन और इसकी युति करता हो, यानी गठबंधन बनाता हो गवर्नमेंट पर, सरकार की, सरकार की तरफ से मिलने वाली, मिलने वाले किसी पद के लिए। मुझे ये हाथ बिजनेस वाला ज़्यादा लग रहा है। मुझे लग रहा है या तो आप फॉरेन सेटलमेंट वाला तो ये हाथ है, लेकिन हमेशा जा कर के वहाँ पे रहने वाला ये हाथ बिल्कुल भी नहीं है। एक ना एक दिन आपको स्वदेश वापस लौटना ही होगा, जो कि आपका हाथ बताता है। साथ ही जॉब, बिल्कुल जॉब वाला ये हाथ है। मुझे ऐसा लग रहा है, पता नहीं क्यों, कि आप आने वाले टाइम में हो सकता है पॉलिटिक्स में जाएं। मुझे ऐसी फीलिंग आ रही है आपके हाथ को देख के। और कुछ बताने वाला मुझे लग नहीं रहा है, बाकी तो सब कुछ मैंने बता दिया, अब कुछ रहा नहीं है। हाँ, शादी। अच्छा, आपने कहा था कि आपकी ये सभी लाइंस सेम है, एक ही हाइट की है, नहीं है। ये वाली लाइन आपकी सबसे ज़्यादा स्ट्रांग है, ये थर्ड वन जो है, तीसरी वाली। इस हिसाब से ऐसे तो छोटी-छोटी होगी शायद इस तरफ, तो वो दिखाई नहीं देती, लेकिन ये वाली लाइन जो है ये आपकी सबसे ज़्यादा स्ट्रांग है और यही आपकी मैरिज लाइन है। तो मैरिज लाइन को देखने के बाद मुझे पता चल रहा है, एक तो वाइफ आपकी देखने में अच्छी होगी और डोमिनेटिंग बिल्कुल भी नहीं होगी, तो ये आपके लिए बेनिफिशियल होगा। और मैंने आपके हाथ की सभी चीज़ें बता दी, और कुछ रह गया हो अगर तो आप मुझसे पूछ लीजिएगा एक बारी, तो मैं बता पाऊँगी, अदरवाइज़ और कुछ मुझे बताने लायक लग नहीं रहा है। बस आज के लिए इतना ही। और किसी को भी अपने पाम का एनालिसिस करवाना हो तो वो जीमेल पे या व्हाट्सएप पे अपने पाम के पिक भेज सकते हैं। और जब इस तरह से मून माउंट से आपकी जो लक लाइन स्टार्ट होती है तो याद रखिएगा, ऐसे लोग अपने घर से जितना दूर रहते हैं, यानी अपने बर्थ प्लेस से जितना दूर रहते हैं, उतनी ज़्यादा ये तरक्की करते हैं। और एक और लक लाइन आपके स्टार्ट हुई है लाइफ लाइन से, तो याद रखिएगा ऐसे लोग अपनी मेहनत के दम पे, खुद के दम पे लाइफ में बहुत बड़ा मकाम बनाते हैं। आपके साथ इश्यूज़ क्या है पता है? एक ही इश्यूज़ है, मैं सच बता रही हूँ। आप अगर कंसंट्रेट कर ले अपनी लाइफ में तो आप बहुत आगे जाएंगे। माइंड लाइन आपकी, एक तो आपकी माइंड लाइन वेब भी है। वेब भी मतलब ये होता है जैसे ऐसे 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 करके चल रही है हल्की सी। वेब भी माइंड लाइन क्या करती है, ये आपको एक पॉइंट पे कंसंट्रेट रहने नहीं देती है, एक जगह पे आपका दिमाग टिकता नहीं है। तो पहले क्या कीजिए ना, आप अपने एक तो अपनी कंसंट्रेशन लेवल को बढ़ाइए, आप एक पॉइंट पे टिकिए। लव मैरिज के साइन आपके हाथ में वीक है, इनकम्प्लीट है। मैंने बहुत कोशिश की है देखने की, एक साइन मुझे ये लगी भी, एक साइन मुझे लगी भी यहाँ पे।
ये वाली, लेकिन ये भी क्रॉस करती हुई मुझे लग रही है। लव मैरिज का जो स्ट्रॉन्ग वाला साइन होता है वो आपके पाम में नहीं है, तो इसलिए अभी बना नहीं है। ये भी हो सकता है क्योंकि आप खुद भी कॉन्फिडेंट नहीं होंगे उस साइड। पाम की जो लाइन्स है वो चेंज होती रहती हैं। तो लव मैरिज के साइन नहीं होने का मतलब ये होता है कि आपकी जो शादी होगी उसके अरेंज होने के चांसेस हाई होते हैं, यानी आपके हाथ में अरेंज अरेंज मैरिज है मेरे हिसाब से। और हो सकता है कि आगे चल कर के, लेकिन एक साइन है जो मुझे लव मैरिज लग रहा है, लेकिन वो भी धुंधली सी है, इनकम्प्लीट लग रही है मुझे ये वाली इस पाम में, इस पिक में। बाकी पिक्स में ये साइन नहीं दिख रही है। अगर आप यहाँ पे इंक लगा के भेजेंगे तो शायद मैं आपको हंड्रेड परसेंट बता पाऊँगी कि आपकी लव मैरिज होगी कि अरेंज। अदरवाइज़ इस तरह से क्या होता है, फ्लैश आ जाता है यहाँ पे तो दिक्कत आती है। मैंने सभी पिक्स को देखे, अगर मैं सभी पिक्स एक एक करके दिखाने लगूँ तो फिर वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा और अपलोड होने में बहुत ज़्यादा टाइम ले लेगा। इस वजह से तो लव मैरिज के चांसेस कम लग रहा है, लेकिन अगर आपको श्योर होना है तो इंक लगी हुई पाम की पिक मुझे भेज दीजिएगा। बाकी आप अपनी पाम, अपनी माइंड के लिए रेमेडीज़ लेना चाहें तो ले सकते हैं आप, मैं आपको दे दूँगी। प्लीज़ आप, आपको ज़रूरत है, क्योंकि आप अपनी अपनी खुद की सोच की वजह से तरक्कियों, तरक्की जो आने वाली है लाइफ में उसको कम करने की कोशिश कर रहे हैं, जो कि नहीं होनी चाहिए। जब आपकी लाइफ में इतना कुछ भगवान देना चाह रहे हैं तो फिर उसे ही स्वीकार कीजिए और आगे बढ़िए। बस आज के लिए इतना ही। Take care and bye bye.